नमस्कार स्वागते जंता का राज में और आज हम एक ऐसी सक्सियत से आपको मिलाने वाले हैं जो हमारे बुंदेल खंट से बाहर से हैं आगरा से देवराजपुजी हैं और देवराजपुजी का पर्चे ये है कि डांस के छेतर में कई बच्चों के आइडल हैं और बहुत अ पर्टिसबिट करने कैसा लग रहा है देवराजपुजी यहां राट कर रही आखर देखिए मुझे बहुत बहुत अच्छा लग रहा है और बहुत धन्यवाद देना चातो पहले जंता वाज का जन्ता कर रहा सौरी तो जन्होंने मुझे इतना संब्मान दिया प्यार दिय और राट की जो पब्लिक है उसने इतिना प्यार दिया और आज आगरा से चलके मैं ऐसे जज़ के रूप में बच्चों को सम्मानित करने के लिए आया हूँ तो यात्रा के बारे में जानते हैं देवराजपु जी बहुत सारे बच्चे आपको कॉपी कर रहे हैं देख रहे हैं और हम भी आपको बहुत दिनों से फॉलो कर रहे हैं यहां के बच्चे भी राठ में जो डान्स कर रहे हैं महोवा में भी देखा में आपको जैसे करते हुए आपकी आत्रा के बारे में जानते हैं कैसे इंट्रेस्ट था कैसे लगा कि डान्स के छेतर में आगे आना चाहिए देखे सबसे पहले तो मैं एक छोटी सी गली बस्ती आगराग जिले में रहता हूँ जिसमें कोई भी साधन ऐसा नहींता कि हम लोग डान सीकें या कुछ भी कहीं जा पाएं एक बहुती घनी बस्ती जैसे कहलो कि वहाँ कोई साधन भी नहीं मिल सकता डान सीकने का तो जैसे कि हम लोग TV देखते हैं बहुत सारे गाRahओं में आज वचल टी वी देखके डान सीक रहे हैं ऐसे कुछ मेरी यादगार यादहें हैं जब मैं लोगार सारूह आण का गाना है स्रुमान आचार खाल नंद और गो B近 cannon रहा है और यह डांस मैंने डूहार दस से स्टार्ट किया था ऐसानी जिन दो हम लोग खेलते कूद आये था यह दस लोग से जो हमने अपने घर में डांस करने लगें ऐसे तो घर वाले पागल होगा तो नस करता रहता पता नहीं पूरे दिन तो ऐसी फिर भाई भाई दोस्त के फ्रेंड वगर आते थे वह कहते थे तो आम लोग वह भी करते थे तो जैसे कहीं जैसे मालों कभी-कभी जन्माश्ट में मंदिरों पर जो प्रोग्राम होते थे तो मुझे बुलवाया जाता था वहां पर डांस करने हमें हमें खुशी होती थी डांस करके कि हमें सिर्फ डांस करना और वहां इनाम रखी आती थी पहले पांचसो एक रुपे तो वह उसे जीतने के लिए हम लोग बेतावू रहते थे बाकी जब हम लोग फिर दीरे भढ़ते गए तो लोग हमें बलाते गए कि बाई यहां भी क्योंकि मेरी एक उमीद थी कि महबाप को जो नाम से जाना है महबाप के नाम से हम लोग जाने जाते हैं लेकिन हमारे कुछ नए नाम से महबाप को पैचान मिले वह एक अलगी बात होती है मैंना ऐसा मानना था तो मैंने अपने इस चेत्र में अलग नाम मनाया अलग मुकाम कमाया फिर दीरे दीरे हम लोग सुरूबात करते आगे पहुंशते गए तो मेरा एक दोस्त बिला मुझे तो उसने मुझसे बोला कि भाई तू क्या गड़ता है मैं डांस करता हूं यार मुझे पढ़ पैसे नहीं सीखने के लिए तो उस दोस्त ने क्या किया कि तू यार तो मेरे दोस्ते मुझे नेट चलाना सिखाया कि इस तरीके से गूगल पर सर्च करते हैं यूटुब डाल यूटुब पर डांस वीडियो डाल तो वहां से तुम आसानी से डांस सिख सकते हो तो वहां से मैंने शुरुआत की और मैं रोज गंटे जैसे मुझे खाने के लिए मिलते थे तो पंद्रें हुरुआ मैं एक घंट सायको अपीवत देता था वहां देने के बाद मैं बहुत सारी वीडियो डाwnलोड करके रख दी मैंने तो उनको मैं दीरे-दीरे सीखसी के अपने घर पर पर बैट्रिक्स करता था डेली बहुत सारी वीडियो से प्रैक्तिक् डान सीखने के लिए लेकिन जुनून लेकिन कहते हैं किसी के लिए आप बड़ी सी टीवी लगवा तो भी नहीं सीख पाता है लेकिन हमारा जुनून इतना आता कि हम छोटे सी फोर में वीडियो देखते थे उसके बाद मैंने एक डीवीडी प्लेयर लिया डीवीडी से गाने चलाता था सीडी जो चलती थी पहले के टाइम पर यह कम से कम आज से कम से कम 15 साल परानी बात है तो मैंने डीवीडी ली फिर डीवीडी में गाने चलते थे अब भो भी खरा होगी गाने अटेकने लग जाते थे खरा हो आती तो गिस्तिने लगती थी तो ये समस्या मेरी जिंदगी में आती रही उसके बाद मैंने सपर चालू किया धीरे-धीरे मुझे मैं करता गया स्कूलों में करता था अपने स्कूलों में नाम करता था अच्छा डांस का उसके बाद मैं एक अगेडवी में मुझे ओफर आया डांस सिखानेगा जबकि मैं खुद नहीं जानता था डांस ओफर आ गया डांस सिखानेगा तो मैं गया डांस सिखाने तो पहली बार तो कोई भी कहीं डांस सिखाए तो अपने आपके अंदर confidence होना चाहिए confidence नहीं है तो कुछ भी नहीं है बतायांगे देखें लाइन कोई भी हो confidence होना तो बहुत ही जरूरी है एक चोर अगर चोरी करता न तो उसे confidence होता है बहुत जादा तब ही वो चोरी कर पाता है वरना वो डरता रहेगा confidence हमारी life का बहुत बड़ा इस्सा है वो नहीं है तो हम कुछ नहीं है बीच में आपको देवराजपुजी का एक बहुत बैतरीन आपको डांस है हम आपको दिखाने बाले हैं तो भी आपको मिल जाएगा देवराजपुजी मैं अपने बुंदेलखंड की बात बताता हूँ तो और फिर आंगे जैसे डांसे आपने किलाश जुआने ओफर आ गया फिर उसके बाद देवाई है उसके बाद मैंने जो देखा महौल डांस का जब मैं भार निकला रोड पर तो मुझे अपनी बस्ती जब मैं भार निकला मैंने लोगों को देखा बहुत सारे बच्चे डां मैं तो कुछ नी कर पाऊंगा किया तो कुछ लोग तर तो किसी इसानнокोण जवाब नहीं देना चाहिए अपनी काविले से जवाब देना चाहिए ऐसा मेरा मानना है कुछ लोगों मुझे दर्वाजे पर खड़े-कड़े करके एक गंटे लोटा रहा था जब मैं लोगों से सयोग मांगता था तो लोग कहते हैं नहीं यह तो तेरे वसकी बात नहीं इस इससे मिल ले उससे मिल ले ऐसा कुछ नहीं तो मैंने भी उसी दर्वाजे पर उसी जगह पर एक खसम खाता था मैसा अपने अप में कि एसा बक्त लाओंगा कि यह लोग मुझे मिलने के लिए मेरा नम्मर पाने के लिए तरसेंगे और आज आगरा के अंदर ऐसा समय मेंने और ये खुद पर भरोसा ये जो जिद है ना देवजी की आप वो जिद बहुत कमाल की जिद हो और हर किसी इंसान में वो चीज होनी चाहिए कभी अपना होसला डावनी अब मैं बुंदेल खंड की बात करता हूँ जैवईया यहां पर देखते हैं देवईया कि यहां पर हैं और केवल आव हैं यहां बुंदेल खंड में लगता कि पढ़ लिक कर ही लोग नवाब बनेंगे आज जब कीजिए हैं आप डांस के छेत्र में इतना नाम कमा रहे हैं देखिए मैं सबसे पहले तो उन लोग को बोलना चाहता हूँ जो लोग हम लोग को नाचने वाला न कोई नंशे के लिए नाच रहा है तो हर एक इंसन नाच रहा है लेकिन हम बहुत बड़े लगी इंसान हैं। हम जो नाचना हमें आता है है आप लोग देखा होगा आपने आपकी कभी घर में घूंवत आंगे तो आपकी माभव ऑब कहते हैं अए इधरवी नाच रहा है का मैं नाचना आद बहुत हcorpor aprie और चाहते हैं कि अंदेव जी एक और आप吧 पूछना चाहते हैं कि डान्स में आप कुछ कोचिंग चला रहे हैं या कहीं यहां बुंदेल खंड में ऐसा कोई डान्स के बारे हैं बच्चे सोच रहे हैं जो नहीं वहां तक पहुच पा रहे हैं उनके लिए अगर देवराजपु जी से कुछ सही होगा मिलना होगा उसके देवराजपु जी क्या करहें जो आपने दौठ जी यह संगर्ज का उन बच्चों को गुतन शंगर्ण ना करना पड़े देखिए मैं जब डांस मेरे पास पैसा नहीं ता शीकने ना तो मैंने बच्चों को देखा लोगों को देखा पारक में डांस करते हुए तो मैंने उनको उसी पारक में डांस सिकाना श्टार्ड किया कोई पैसा नहीं उनसे मैंने टीम बनाने के लिए बहुत बड़ा मुकाम तयार किया उसके बाद मैंने मुझे लगा कि यार जिस कोटे से कौार्टर होते हैं सरकारी कौार्टर तो मैंने 2,000 अपे में कौार्टर ले रखा था, वहां एक घंटे में सब को डान सिखाता था, उसके बाद मुझे लगा कि नई यार मुझे और आगे भी बच्चों को तलासना चाहिए, तो वहां से मेरी एक तलास, जैसे पिच् स्कूल वहार कोहीं नहीं पहुंसता है कलीवस्ति वहार कोहीं नहीं नहीं सब्धाइं भी नहीं Shops मैं वहार पहुंुचा, उन बच्चि को धूरा मैंने तलासा, सेलेक्ट किया सम्मान के साथ कि अइसा नहीं savez उठा लाया सम्मान दिया उन Q faculty कि दो हो मेरी Foundation तो इस तोर पर मैंने एक पहल चलाए कि कोई भी जो स्लम्स बच्चे होते हैं गरीब बच्चे होते हैं जो प्रतिवाँ छुपी रहती है उनके अंदर उनको निसुल्क मंच दलाओंगा और उनको निसुल्क फ्री ऑपकोस मैं डांस कर घूँँगा तो वह मैं कर रहा हूं आज मैंने स्व से ऊपर मैंने बच्चो को निसुल्क मंच दलाओंगा आज सभी बच्चों के घर में जो सरगारी स्कुल से मैं ले के आया तो बच्चों का आया उनकी घर में सो सो आवार्ड रखे हुए हैं तो कैसी लगी बाची देवराजपुजी से आगरा से पधा रहे हैं हम लोग करही में थे और आप शुक्रिया और देवराजपुजी से कुछ भी आपको छोटे-छोटे मुमेंट डांस के कुछ भी स्टेप चाहिए हो तो लिंक देवराजपुजी का डिस्करिप्शन मिल जा जल्दी कोई हमारे छेतर में भी आप खोलेंगे क्योंकि अभी में आज जो आया हूं मैं जज्जमेंट करने काम आया हूं बच्चों को मॉडिविशन देखने आया हूं जो बच्चे प्रतिवात हैं उनके अंदर निकल नहीं पा रहे तो आज कुछ बच्चों को मैं यह उ कर सकते हैं शेतर में सुप्रियाम से बात करने के लिए ठैंक यू सो मच जनता की रख